एक ओर जहां पाकिस्तान जम्मू Kashmir पॉलिटिक्स करने का कोई मौका नहीं छोड़ता, तो दूसरी ओर महान Sachin tendulkar और पीएम मोदी ने सिर्फ एक ट्वीट से पूरी दुनिया को एक खास मैसेज भेजा है। दरअसल क्रिकेट के गॉड Sachin tendulkar हाल ही में अपनी पत्नी और बेटी के साथ Kashmir गए थे, जहां उन्होंने सड़कों पर क्रिकेट खेलने से लेकर बैट बनाने वाली कंपनी के साथ Kashmir में मंदिरों के दर्शन किए, लोगों से मिले और पूरे परिवार के साथ Kashmir में ही स्नोफॉल को भी इंजॉय किया। इस पूरे अनुभव को उन्होंने एक वीडियो के माध्यम से हम सबके बीच साझा किया। साथ ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी उन्होंने अपने इस अनुभव को लिखा। Sachin tendulkar कहते हैं कि जम्मू Kashmir मेरी यादों में एक खूबसूरत अनुभव बना रहेगा। चारों ओर बर्फ थी, लेकिन लोगों के असाधारण welcome के कारण हमें गर्माहट महसूस हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारे देश में देखने के लिए बहुत कुछ है, विशेषकर इस यात्रा के बाद इससे अधिक सहमत नहीं हुआ जा सकता। Kashmir willow bat make in India, make for the world का सबसे बड़ा उदाहरण है। साथ ही उन्होंने दुनिया भर को जम्मू Kashmir आने का न्योता देते हुए कहा, दुनिया भर में यात्रा की है और अब मैं दुनिया भर के लोगों और भारतीयों को सलाह देता हूं कि वो एक बार जम्मू और Kashmir का अनुभव जरूर लें, जो देश के लिए सबसे खास है। देखिए Sachin tendulkar के जम्मू Kashmir यात्रा की कुछ झलकियां।
<laughs>
Sachin tendulkar के इस ट्वीट को कोट करते हुए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी लिखा। उन्होंने कहा, ये देखना अद्भुत है, सचिन की प्यारी जम्मू Kashmir यात्रा में हमारे युवाओं के लिए दो महत्वपूर्ण बातें हैं। पहली, अतुल्य भारत के विभिन्न हिस्सों की खोज करना और दूसरा, मेक इन इंडिया का महत्व। आइए मिलकर एक विकसित और आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करें। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2014 से ही मेक इन इंडिया और make for the world slogan पर जोर दिया है। इन दोनों प्रोजेक्ट के लिए समय समय पर तमाम उदाहरण भी वो देते रहे हैं, लेकिन Sachin tendulkar की इस यात्रा के बाद मेक इन इंडिया एक बार फिर से उभर कर सबके सामने आया है। क्या है आपकी राय इस खबर को लेकर, हमें कमेंट करके बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।